कर्नाटक के मुख्यमंत्री को लेकर कांग्रेस के सीनियर लीडर bk hariprasad का बड़ा बयान आया। हरिप्रसाद ने कहा कि मुख्यमंत्री कौन होगा ये बड़ा सवाल है। सीक्रेट बैलेट से रायशुमारी कराई गई है। विधायकों की राय हाईकमान तक आ रही है। आज शाम या कल सुबह तक फैसला हो जाएगा। पार्टी हाईकमान जो भी फैसला लेंगे वो सब मानेंगे।
कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता bk hariprasad साहब हमारे साथ हैं। कर्नाटक में कांग्रेस पार्टी को बहुमत आ, मिला है, एक सौ पैंतीस एम एल ए कांग्रेस पार्टी के जीत कर आए, लेकिन मुख्यमंत्री कौन होगा इसी को लेकर के कल से चर्चा हो रही है। सर, देर रात तक सी एल पी की बैठक चली गई, वन ऑन वन भी मीटिंग्स हुई एम एल ए के साथ, लेकिन अभी तक कोई फैसला नहीं लिया गया पार्टी की तरफ से। इतना देर क्यों लग रही है?
बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है कौन बनेगा मुख्यमंत्री। इसके लिए जवाब हमारे ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष mallikarjun kharge साहब ने तीन वीक्षकों को हमारे तरफ कर्नाटक बेंगलुरु आए थे कल देर रात तीन बजे तक सबका राय लिया है। मौखिक रूप में भी लिया है, लिखित रूप में भी लिया है। जो लिखित रूप में लिया है आप समझ लीजिए सीक्रेट बैलेट प्लीज समझ लीजिए। उसके बाद उसका राय लेके और जो जो बैलेट है उसको लेके खड़गे साहब के साथ चर्चा करके, खड़गे साहब बाद में सोनिया जी और राहुल जी के साथ चर्चा करके अंतिम निर्णय होगा कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन होगा।
तो ये बैलेट क्या ये तमाम पर्यवेक्षक अपने साथ दिल्ली लेकर गए हैं और कांग्रेस अध्यक्ष के यहाँ खुलेगा?
हाँ हाँ, वो सारे सारे सब लेके दिल्ली गए हैं।
तो सर क्या लग रहा है, एक तरफ dk shivakumar हैं, दूसरी तरफ siddaramaiah हैं, इन्हीं दो में से कोई मुख्यमंत्री बनेगा या कोई सरप्राइज कैंडिडेट भी हो सकता है?
जो भी है, जो बैलेट बॉक्स से जो जीन निकलेगा निकलेगा, जो हमारे विधायकगण जो राय दिया है उसके ऊपर निर्भर होता है।
तो क्या बैलेट बॉक्स यानी विधायकों की राय जो है वही सर्वोपरि होगी, नंबर्स के आधार पर ही अगला चीफ मिनिस्टर चुना जाएगा?
इसके साथ साथ कर्नाटक का जो interest, political interest national level पे, वो देख के जो विधायक के राय है उसके मुताबिक होगा।
तो कब तक सर स्थिति साफ हो जाएगी, कब अगला मुख्यमंत्री कर्नाटक
आज रात या कल तक हो जाएगा।
और शपथ ग्रहण समारोह कब तक उम्मीद की जाए?
वो सब जो जो बनेगा वो तय कर लेगा।
सर इस तरह की भी खबरें आ रही थी कि siddaramaiah के साथ ज्यादा एम एल ए खड़े हैं,
खबरें भारतीय जनता पार्टी का सर्कल में ये हमेशा बहुत दिन से चलते आ रहा है। हमारा जो है कांग्रेस पार्टी सबका राय लेके करते हैं, किसके साथ ज़्यादा है किसके साथ कम है वो नहीं देखते हैं।
कह रहे हैं कि dk shivakumar मान नहीं रहे हैं, नाराज चल रहे हैं।
ऐसा कुछ नहीं है। कल तीन बजे तक हम लोग सब था साथ थे, सब अपना अपना राय लेके चले गया है। अब मानने के लिए कोई बात आता तो ना मानने का है, तो सब राय लिया है। श्री शिवकुमार भी माना है, siddaramaiah जी भी माना है, सब राय लेके गया है। बाकी निर्णय जो आता है वो सब मानेगा।
सीएम पद के लिए लॉबिंग दोनों तरफ से जबरदस्त हो रही है। siddaramaiah को पांच साल सीएम बने रहने का अनुभव है, दो बार वो डेप्यूटी सीएम रह चुके हैं। दूसरी तरफ dk shivakumar की अगुवाई में कांग्रेस ने चुनाव जीता है, वो पार्टी के ट्रबल शूटर रहे हैं। siddaramaiah की जनता पर अच्छी पकड़ है तो शिवकुमार के संगठन पर मजबूत पकड़ है। siddaramaiah कुर्बा समाज से आते हैं जिसके कर्नाटक में नौ फीसद वोटर्स हैं, तो dk shivakumar वोकालिगा समाज से आते हैं जिसके पंद्रह प्रतिशत वोटर्स हैं। siddaramaiah कई बार पार्टी बदल चुके हैं, लेकिन शिवकुमार हमेशा कांग्रेस में ही रहे हैं। दोनों में सीएम पोस्ट को लेकर लड़ाई तो है, लेकिन dk shivakumar किसी लड़ाई से इनकार कर रही हैं।
ಒಬ್ಬ ಎ I C C ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಬರೋದು, ಖರ್ಗೆ ಸಾಹೇಬರು ಪಾಪ ಅವ್ರು ಬಂದರು, ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದು ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿ ನನಗೇನು ಶಕ್ತಿ ಕೊಡಬೇಕೆಲ್ಲ ಶಕ್ತಿ ಕೊಟ್ಟು ತುಂಬಿದ್ದಾರೆ. ಕಷ್ಟ ಕಾಲದಲ್ಲೆಲ್ಲ ನಿಂತಿದ್ದಾರೆ. ನಾನೇ ನನ್ನ ಸ್ವಂತಕ್ಕೇನು ತಪ್ಪೇನು ನಾನೇನು ಮಾಡಿಲ್ಲ. ಏನೇ ಮಾಡಿದ್ರು ಪಾರ್ಟಿಗೋಸ್ಕರ, ಇವತ್ತು ಏನೇ ಅನುಭವಿಸಿದ್ರು ಪಾರ್ಟಿಗೋಸ್ಕರ. ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದುಡಿದಿದ್ದೇನೆ, ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ಒಟ್ಟಿಗೆ ತೆಗೆದುಕೊಂಡೋಗಿದ್ದೇನೆ, ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಕಾರ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಸಹಕಾರದಿಂದ ಇವತ್ತು ನಾನು ಎಲ್ಲರ ಶ್ರಮದಿಂದ ಇವತ್ತು ನಮಗೆ ಬಂದಿದೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು ನಿನ್ಗೂ siddaramaiah ನವ್ರಿಗೂ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸಸ್ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸಸ್ ಇದೊಂದು ಸರಿ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ.
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।